अस्सलाम अलेकुम नर्सरी क्लास तो नर्सरी क्लास में हमारी पैरिविंकल की राइटिंग स्कील नमबर अप्टू 20 उसकी बूग है हमारी पैरिविंकल की दो बूग है कैपिटल लेटर और नमबर्स अप्टू 20 तो आज हम नमबर्स up to 20 में सीखेंगे तो उसमें हम क्या सीखेंगे कर्व सीखेंगे क्या सीखेंगे कर्व इसे हम क्या बोलेंगे कर्व बोलेंगे तो इस डॉट को ये पेटन हम लोग कम्प्लीट करेंगे ये क्या है कर्व है क्या बोलेंगे कर्व तो इस तरीके से यह कर्व हम डॉट कम्प्लीट मैच करेंगे तो क्या बनेगा कर्व बनेगा क्या बनेगा कर्व यह क्या है कर्व है तो हम यह कर्व को कम्प्लीट करेंगे तो पूरा पीज बर के आप लोग को क्या करना है कर्व करना है उसके भी दोवे है यह फर्स्ट है औ यह first type का curve है और दूसरा second type का curve है तो हम लोग यह page complete करेंगे तो आप मैं आपको सिर्फ example दे रही हूँ आप लोग को complete अच्छे से लिखना है तो देखो यह page number 6 है तो page number 6 पर हमें classwork दिया हुआ है तो आप लोग को classwork भी complete करना है और फिर उसके बाद homework है page number 7 पर तो page number 7 पर जो homework दिया हुआ है वो भी हम लोग को complete करना है फिर उसके बाद देखो मैं आने आपको बताया उस तरीके से कि यह दूसरे type का curve है तो यह curve भी हम complete करेंगे तो देखो यह curve को भी इसी तरीके से यह dot को हम लोग इस तरीके का curve सिखें अब इस तरीके का curve तो यह curve आपको करना है complete इस तरीके से आप लोग को curve लिखना है जहाँ पर dot d हुई है वहाँ पर ही आप लोग को लिखना है आप कैसे लिखोगे वह आपको दिखा रही हूँ कि यह curve है क्या है curve इसे हम क्या बोलेंगे curve बोलेंगे क्या बोलेंगे curve तो इस तरीके से आप लोग को curve complete करना है तो इसके भी दो page है classwork और homework वह आप लोग को complete कर नहें पेज नमबर 9 पेज नमबर 6 टू पेज नमबर 9 वो आपका होमवर्क है